हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? बढ़िया। टेंशन वेंशन हो रही होगी रिजल्ट की, मुझे पता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है, कब आ रहा है ये भी बता देते हैं और कैसा आ रहा है ये भी बता देते हैं और रिजल्ट को लेकर क्या नई अपडेट आ रही है वो भी बता देते हैं। आज की वीडियो आपको कंप्लीट देखनी है, सब कुछ बता देते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन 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 एक बात आपको भी बतानी है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब किया है या फिर नहीं किया, कर लिया, लेकिन ये क्या कह रहा है, यूट्यूब कह रहा है कि नहीं किया बहुत सारे स्टूडेंट्स ने, तो भाई कर लीजिए। तो बात करते हैं सीबीएसई और हरियाणा बोर्ड के रिजल्ट के। अब आप कहोगे भाई सीबीएसई की बात क्यों लेके आ गए बीच में, तो देखिए हरियाणा बोर्ड ने जो है अभी कुछ दिन पहले बताया, हरियाणा बोर्ड के चेयरमैन साहब ने बोली ये बात, ठीक है, और किसी ने नहीं बोली, खुद चेयरमैन साहब ने बोली कि हम जो है सीबीएसई से पहले अपना रिजल्ट जारी करने की कोशिश में हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है ये, तो इसीलिए मैं सीबीएसई की बात कर रहा हूँ कि हरियाणा बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड दोनों यहाँ पर अब की बार जो है कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन में है, एक दूसरे से पहले रिजल्ट जारी करने की कोशिश में है। एक रिपोर्ट भी मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा। तो कहीं ना कहीं देखिए सीबीएसई जो है अपना रिजल्ट यहाँ पर इस वीक में या फिर जो अभी नेक्स्ट वीक आएगा पंद्रह तारीख के आसपास जारी कर सकता है, ये बड़ी रिपोर्ट मिली है। वहीं बात करें हम अपनी यानी कि अपने हरियाणा बोर्ड की, तो मैं आपको पहले रिपोर्ट दिखाता हूँ फिर बात करते हैं। यहाँ पर आप देखिए दैनिक जागरण की रिपोर्ट, haryana board result 2023 क्या सीबीएसई के साथ ही घोषित होंगे हरियाणा बोर्ड के नतीजे, पंद्रह मई से पहले दोनों संभव। यहाँ पर आप देख सकते हो दैनिक जागरण ने आज ये शाम को अपडेट दी है कि हरियाणा बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड दोनों मिलके यहाँ पर जो है अपना रिजल्ट कहीं ना कहीं साथ साथ टक्कर में जारी कर सकती हैं। यानी कि पहले हरियाणा बोर्ड ने बोल दिया था चेयरमैन साहब ने कि सीबीएसई से पहले जारी कर देंगे, लेकिन बाद में पता चला सीबीएसई भाई बहुत ही फास्टली अब की बार वर्क कर रहा है और अपना रिजल्ट जल्दी जारी कर सकता है और हरियाणा बोर्ड पीछे छूट जाएगा। फिर तो भाई हरियाणा बोर्ड की कहीं ना कहीं जो है खाटी हो जाएगी कि भाई हम जो है सीबीएसई से पहले जारी करने वाले थे, लेकिन अब सीबीएसई से लेट हो गया। तो हरियाणा बोर्ड जो है अब सीबीएसई को कहीं ना कहीं जैसे मैच होता है उसमें जैसे ड्रा नहीं हो जाता भाई, दोनों ही ना कोई हारता ना कोई जीतता, तो ऐसा ही पहले हरियाणा बोर्ड की कोशिश थी कि सीबीएसई से पहले रिजल्ट जारी करे, लेकिन अब पता चला सीबीएसई फास्ट मूविंग है, तो कहीं ना कहीं हरियाणा बोर्ड जो है उसके साथ साथ यानी कि जैसे आज सीबीएसई का तो कल हरियाणा का, या फिर आज हरियाणा बोर्ड का तो कल सीबीएसई का, इस तरह से जो है रिजल्ट्स आ सकते हैं। ये आज और कल एग्जाम्पल लिया है, ये मत सोचना आज ही आ रहा है रिजल्ट, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए बताया है। तो बात करते हैं कि आपके रिजल्ट को लेकर नई क्या अपडेट है। देखिए सबसे पहली अपडेट तो मैंने आपको बता दी कि यहाँ पर जो है सीबीएसई के साथ साथ टक्कर में जो है हरियाणा बोर्ड अपना रिजल्ट जारी कर सकता है। दूसरी बड़ी अपडेट आ रही है कि हरियाणा बोर्ड जो है उसने यहाँ पर अब की बार जो रिजल्ट तैयार किया है, अब उसके लिए जो है कंपाइलेशन जो वर्क था क्लास ट्वेल्थ का, वो मैंने आपको बता दिया था कि स्टार्ट होने वाला है एक दो दिन पहले, वो स्टार्ट हो चुका है और कहीं ना कहीं फिनिश होने को है। उसके बाद ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और उसके बाद जो है तुरंत यहाँ पर एजुकेशन डिपार्टमेंट से रिटर्न परमिशन लेकर अपना रिजल्ट जारी कर सकता है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि भाई परमिशन कैसे, किस चीज़ की परमिशन, बोर्ड को रिजल्ट जारी करना है बोर्ड कर देगा? नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। हरियाणा बोर्ड जो है काम करता है एजुकेशन डिपार्टमेंट यानी कि हरियाणा सरकार के नीचे। तो यहाँ पर जैसे आपकी फैमिली है उसमें आपके दादाजी हैं, आपके पापा हैं तो आपके पापा कोई ऐसा काम करेंगे बड़ा अलग से, तो आपके दादाजी से बातचीत तो करेंगे। तो ऐसा ही है कि यहाँ पर जो है हरियाणा बोर्ड यहाँ पर परमिशन लेता है, बातचीत करता है कि भाई इस डेट को कर देते हैं, ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। जैसा कि अभी एक न्यूज़ आई थी कि भाई तीसरी पाँचवीं क्लास में बोर्ड लग सकता है, तो हरियाणा बोर्ड ने तो कह दिया, लेकिन फिर उन्होंने नीचे लिखी एक लाइन कि हरियाणा सरकार को जो है हमने लेटर लिख के भेजा है इसकी परमिशन के लिए। तो ऐसे ही हर चीज़ की जो है परमिशन ली जाती है। तो उसी को लेकर मैं आपको बता रहा हूँ कि अब जो है डायरेक्ट ट्वेल्थ की कंपाइलेशन के बाद यहाँ पर परमिशन लेके रिजल्ट जारी हो सकता है बहुत जल्द, ठीक है। और चेक करने के लिए मैंने आपको बता ही रखा है कि भाई यहाँ पर जो है आप हरियाणा बोर्ड रिजल्ट 2023 ऐप के नाम से जो है एक ऐप है जिसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा ऐप है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, वहाँ पर टाइप करना है हरियाणा बोर्ड रिजल्ट 2023। यहाँ पर जो आपको बहुत सारे ऐप दिखाई देंगे, लेकिन आपको जो है मैं बता देता हूँ कौन से ऐप पे आना है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ऊपर वाला जो है, इसको आपको डाउनलोड करना है। और ये सब भी आप ना करें तो डायरेक्ट मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऊपर ही जो है इसका लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, तो उस लिंक से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर आपको रेटिंग भी देनी है डाउनलोड करने के, ओपन करने से पहले। उसके बाद यहाँ पर जो अपनी फीडबैक भी दे देनी है। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारी दो क्लास हैं, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ, तो ओपन करेंगे आप लोग इसको तो यहाँ पर दोनों के ऑप्शन मिलेंगे। आप लोग जो है इनके ऊपर क्लिक करके जब भी रिजल्ट आएगा चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस वीडियो पे आते हैं, हम बात कर रहे थे रिजल्ट की। यहाँ पर तो देखिए रिजल्ट को लेकर मैंने आपको दो अपडेट दे दी कि सबसे पहले तो यहाँ पर सीबीएसई और hbse दोनों जो है अब यहाँ पर टक्कर में रिजल्ट जारी कर सकती हैं। दूसरी अपडेट आ रही है कि यहाँ पर अब जो है कंपाइलेशन जैसे ही ख़त्म होता है उसके बाद यहाँ पर बहुत जल्दी अपडेट आ जाएगी, क्योंकि हरियाणा बोर्ड जो है अब बहुत जल्दी लगा हुआ है, पूरी यहाँ पर जो है मेहनत कर रहा है कि कहीं ना कहीं जल्दी से जल्दी जो है रिजल्ट जारी किया जाए, क्योंकि वादा कर दिया था पहले ही। आप न्यूज़ भी देख सकते हो कि सीबीएसई से पहले करेंगे, और सीबीएसई ने धमाका कर दिया है कि बहुत जल्दी रिजल्ट जारी करने वाली है। इसी कांटे की टक्कर के बीच जो है आपको कहीं ना कहीं एक दो दिन के अंदर ही जो है बड़ी अपडेट मिल सकती है। देखिए रिजल्ट डेट की हम बात करें तो यहाँ पर बहुत सारी रिपोर्ट्स दावा कर रही हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो 14 और 15 को आ सकता है। 14 को रह गया संडे, तो एक स्टूडेंट्स के मन में सवाल आता है कि संडे को रिजल्ट आ सकता है। इसके लिए भी जो है हमने यहाँ पर छानबीन की, पता किया, एनालिसिस किया रिपोर्ट्स का। तो देखिए संडे को रिजल्ट यहाँ पर पहले तो मैंने पता किया है दो चार सालों का कि भाई आया नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ ज़रूरी पड़ जाए, यानी कि आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ अच्छा सा। देखिए आप सब स्कूल में जाते हो, स्कूल में आपको पता है संडे को छुट्टी रहती है, सबकी रहती है, ठीक है। लेकिन कई कई बार आपको देखने को मिला होगा कि भाई संडे को भी स्कूल लग रहा है, कोई फंक्शन हो गया अलग से, ठीक है, या कुछ और हो गया, कोई स्टूडेंट है स्कूल का उसका किसी चीज़ में सिलेक्शन हो गया तो भाई संडे की यहाँ पर जो है कोई फंक्शन करेंगे, कुछ और करेंगे। यानी कि नॉर्मल होता है सब कुछ वैसे तो, लेकिन कुछ यूनिक हो जाए, ठीक है, कोई ज़्यादा ही बड़ी मजबूरी आ जाए तो फिर संडे को भी वर्क किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ तक जो है अपडेट जो आपको मिलेगी वो अगर यहाँ पर संडे को रिजल्ट आएगा तो पहले हरियाणा बोर्ड बता देगा, क्योंकि आपको पता है संडे ऑफ डे है, तो यहाँ पर रिपोर्टर्स भी आएंगे, उसके बाद जो है मीडिया कॉन्फ्रेंस भी होगी, तो बहुत सारी अपडेट्स हैं कहीं ना कहीं आपको बता देगा हरियाणा बोर्ड। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि भाई संडे को तो जो है कम पॉसिबिलिटीज़ हैं, उसके बाद जो मंडे है यानी कि पंद्रह सोलह तारीख के आसपास जो है ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि रिजल्ट आ पाए। समझ पा रहे हो, क्योंकि अभी जो है थोड़ा सा काम और बाकी है और वो जो है यहाँ पर हरियाणा बोर्ड अब देखते हैं कितनी जल्दी पूरा करता है और उसके बाद जो है आपका रिजल्ट जारी करता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया, पहले आपको अपडेट दे दी है, दूसरा रिजल्ट की डेट की हमने बात कर ली, ठीक है, कि भाई फोर्टीन जो है उसको भी देखिए हो सकता है अगर कोई बड़ी मजबूरी हो तो हो सकता है, वरना जो है फिफ्टीन सिक्सटीन को ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं। इसके अलावा अब हम बात करते हैं रिजल्ट जो है अब तक की क्या अपडेट है, कैसा रिजल्ट है इसके ऊपर। तो देखिए इसके ऊपर भी मुझे एक और बात पता चली है कि यहाँ पर देखिए टेंथ क्लास की हम बात करें तो स्टार्टिंग से जो है पॉजिटिव रिस्पॉन्स था, बिल्कुल पॉजिटिव रिस्पॉन्स है एंडिंग तक। ट्वेल्थ क्लास में यहाँ पर देखिए आपके यहाँ पर स्टार्टिंग में भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स था, अब जो लास्ट में जो कॉपियाँ चेक हुई है उनकी जो है यहाँ पर थोड़ा सा रिपोर्ट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर नहीं हो पाई हैं, यानी कि यहाँ पर रिपोर्ट्स आ तो रही हैं लेकिन यहाँ पर वो क्लियरेंस नहीं है जो पहले आ रहा था। लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा कि रिजल्ट जो है वो दोनों ही क्लासेस का जो है बहुत अच्छा रहा है। आपको जो है अब की बार ग्रेस मार्क्स की मैंने वीडियो बना दी कि मिल रहे हैं। दूसरा यहाँ पर हम बात करें कि जो स्टूडेंट यहाँ पर अब की बार दो सब्जेक्ट्स में कंपार्ट होंगे, क्लास टेंथ की हम बात करें तो उनको जो है फिर कंपार्टमेंट ही दिया जाएगा, फेल नहीं किया जाएगा। तो ये भी एक अच्छी खबर है, इससे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनका यहाँ पर एक साल ख़राब होने से बच जाएगी। अब ट्वेल्थ क्लास के ये जो नियम है वो लागू होगा या फिर नहीं होगा, इसके ऊपर हरियाणा बोर्ड ने कुछ नहीं बोला। हमने बहुत कोशिश की इसको जानने की, लेकिन इसकी कोई अपडेट्स नहीं मिली। देखिए झूठ आपको पता है हमने आज तक नहीं बोला, तो हम यही कहेंगे जो सच्चाई है। इसके ऊपर हमने खूब रिसर्च किया, एनालिसिस किया, लेकिन एक भी ऐसा आर्टिकल नहीं मिला कि ट्वेल्थ क्लास में ऐसा होगा या नहीं होगा। हाँ, एक ये आर्टिकल मिला था, उसमें कहा गया था कि ऑन the spot इसका फैसला हरियाणा बोर्ड ले सकता है, यानी कि जब रिजल्ट बनाकर लास्ट में जो है इसका फैसला ले सकता है, तो क्या पता आपको रिजल्ट में ही देखने को मिले। तो जो भी होगा जैसे भी आगे पता चलेगा आपको जो है हम बता देंगे, लेकिन टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप सबके लिए अच्छा रिजल्ट आएगा, बहुत ही अच्छा आएगा। ओके, और रिजल्ट की डेट्स की हमने बात कर ली, दो अपडेट मैंने आपको दे दी। अपडेट होती हैं तभी हम वीडियो आपको बताए बनाते हैं। तो वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बल्कि मैं कहूँगा अच्छी और सच्ची वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ही मेहनत के साथ आपके लिए लगे हुए हैं। जैसे ही कोई नई अपडेट मिलती है फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए, हंसते रहिए, रिजल्ट की टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, रिजल्ट ही तो है, अच्छा ही आएगा। फिर मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।